हेलो दोस्तों, स्वागत है आपसे कि मैं channel the real study club में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं एग्जाम सेंटर पे। जितने भी सेकंड सेमेस्टर वाले बच्चे हैं जो अगस्त में एग्जाम देंगे, तो आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाने होंगे एग्जाम सेंटर पे, जिससे कि आप सबकी एंट्री हो सके एग्जाम सेंटर के अंदर। तो जब आपका एडमिट कार्ड आएगा तो उसमें लिखा भी होगा क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए एग्जाम सेंटर के अंदर एंट्री करने के लिए, जब भी आपका एडमिट कार्ड आता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपके एडमिट कार्ड पे मेंशन की गई होंगी। तो एडमिट कार्ड जैसे ही आएगा मैं वीडियो के द्वारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो आपको मैं बता देता हूँ क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होंगे एग्जाम सेंटर के अंदर एंट्री करने के लिए। तो पहला तो आपका आईडी प्रूफ हो गया, ठीक है, या वोटर आईडी कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, ठीक है, आधार कार्ड हो गया। इन तीन में से एक ओरिजिनल आईडी आपको लेके जानी होगी एग्ज़ाम सेंटर पर, ठीक है। और एक हो गया आपका एडमिट कार्ड। ये दो चीज़ें आपको कंपलसरी है लेके जानी ही जानी है, ठीक है, एग्ज़ाम सेंटर पे। तो इसके बिना दोस्तों आपको एंट्री नहीं देंगे। वहाँ पे एक फॉर्मेलिटी की तरह देखते हैं कि हाँ बच्चे के पास आईडी प्रूफ और जो आपका एडमिट कार्ड है वो है कि नहीं है। तो ये दो चीज़ें आपको लेके जानी है, एडमिट कार्ड हो गया और एक आईडी प्रूफ, आधार कार्ड हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया या ड्राइविंग लाइसेंस हो गया। इनमें से एक ओरिजिनल आईडी आपको लेके जानी है और आपको इसके सिवा कुछ भी लेके नहीं जाना है। और जो एग्ज़ाम सेंटर है वो एडमिट कार्ड पे मेंशन किया गया होगा, ठीक है। तो मेन है एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड पे ही आपका एग्ज़ाम सेंटर लिखा होगा और क्या क्या डॉक्यूमेंट ले जाने हैं और कब से एग्ज़ाम है, कितने बजे एग्ज़ाम है, वो सारी चीज़ें एडमिट कार्ड पे मेंशन की गई होगी, ठीक है। तो एडमिट कार्ड जैसे ही आएगा इन्फॉर्मेशन आप सभी को प्रोवाइड करवा दूंगा। और जितने भी बीए प्रोग्राम वाले बच्चे हैं, जो भी आपका सब्जेक्ट है उनके ऊपर मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो बना दी है, तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को मिल जाएगा। तो वीडियो देख लो कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर और चाहिए होंगे तो मैं वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, आपको हर एक अपडेट इस चैनल के द्वारा मिलती रहेगी, ठीक है। जब तक आप SOL में हो तब तक आपको हर एक अपडेट मिलती रहेगी। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊँगा और उनके आंसर भी आप सबको प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो सारी हेल्प आपको इस चैनल के द्वारा की जाएगी। एग्जाम में क्या क्या आएगा क्या क्या नहीं आएगा, बस एक दो दिन में मैं आपको आंसर भी बताना शुरू कर दूंगा। तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना।